नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं जितेंद्र शुक्ला, आप देख रहे हैं Digital Advice। शाम के सात बज चुके हैं और समय हो गया है CCC online test का। तो ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ जाइए। जो लोग जुड़ चुके हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। साथ ही साथ जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको CCC से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगी, examination date, admit card, result, certificate, जो भी अपडेट आएगा वो अपडेट आपको मिलता रहेगा। साथ ही साथ Digital Advice बहुत ही जल्द लेटेस्ट कोर्सेज लॉन्च करने वाला है, तो उन कोर्सेज की भी जानकारी आपको मिलती रहेगी। और नोट्स PDf के लिए आप लोग क्या करेंगे, हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेंगे। नाम क्या है, Digital Advice, ठीक है। इसको आप ज्वाइन कर लीजिए, जिससे आपको समय समय पर क्या होता रहेगा, Notesऔर PDf आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। प्रिंटर का रेजोल्यूशन किसमें मापा जाता है? A option DPI, B option PPI, C option MPI, D option LPI. Five second का टाइम रहेगा, आप कमेंट या चैट में राइट आंसर दे सकते हैं, ठीक है। और फटाफट इसको खत्म करना है पूरे ऑनलाइन टेस्ट को। गुड, कुछ स्टूडेंट्स का राइट आंसर आने लगा है। इजी क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन डीपीआई, ठीक है। प्रिंटर का रेजोल्यूशन किसमें मापा जाता है, तब भी आंसर हमारा क्या रहेगा, डीपीआई। इसको दूसरी तरीके से पूछते हैं कि प्रिंटर की क्वालिटी किसमें मापी जाती है, तब भी क्या रहेगा, डीपीआई। और डीपीआई का फुल फॉर्म भी बहुत बार आपके एग्जाम में पूछा है, तो फुल फॉर्म होता है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, ठीक है। Next question number second, QR code 2D code है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। फाइव सेकंड से बताएगा राइट आंसर क्या होगा, और ये आपके एग्जाम में आ भी चुका है। साथ ही साथ क्यूआर का भी बहुत बार फुल फॉर्म पूछा गया है, तो क्यूआर का फुल फॉर्म होता है क्विक रिस्पॉन्स कोड, ठीक है। इसकी हेल्प से हम ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं, यूआरएल शेयर कर सकते हैं, लॉगिन कर सकते हैं, पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इतने बहुत सारे काम हैं जो क्यूआर कोड की हेल्प से कर सकते हैं। तो बिल्कुल ये ट्रू होगा, ध्यान रखिएगा। क्यूआर कोड 2D code है, टू डायमेंशनल कोड है, ठीक है, 3D नहीं है, 2D है, क्लियर है। Next question number third, USB की हेल्प से किसको जोड़ सकते हैं? A option printer, B option scanner, C option mouse and keyboard, D option all of the above. Five seconds हैं, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। गुड, बहुत बढ़िया। तो बिल्कुल जिसका राइट आंसर होगा, चैट में आने लगा है right answer, all of the above होगा, ठीक है। आजकल जितनी भी इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस आ रही हैं, अधिकतम यूएसबी आधारित आ रही हैं, वो आपका माउस हो, कीबोर्ड हो, स्कैनर हो, प्रिंटर हो, जॉयस्टिक हो, ठीक है, ट्रैक बॉल हो, जितना भी है मैक्सिमम, क्लियर है। जितनी भी इनपुट आउटपुट आपको पता है, ज्यादा मैक्सिमम से मैक्सिमम किस पे आ रही है, यूएसबी पर आधारित आ रही हैं, ठीक है। तो यहां पर ऑल ऑफ the above क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा।
Next question number four, Impress में लास्ट स्लाइड पर जाने की शॉर्टकट की क्या होती है? A option shift plus end, B option control plus end, C option control plus down arrow, D option alt plus end. Five seconds हैं, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। गुड, बहुत बढ़िया, चैट में कुछ लोगों का राइट आंसर आने लगा है। तो बिल्कुल जिसका राइट आंसर होगा ये बी होगा, कंट्रोल प्लस एंड। ध्यान रखिएगा, इंप्रेस में लास्ट स्लाइड पर जाने की शॉर्टकट की क्या होती है? कंट्रोल प्लस एंड होती है। Next question number five, Libre Office Calc में आप ए ट्वेल्व सेल में हैं और आप control plus space bar press करते हैं तो क्या होगा? A option select entire sheet, B option select column, C option select row, D option none of the above. Five seconds है। उम्मीद है सभी स्टूडेंट्स इसका राइट आंसर देंगे क्योंकि इससे पहले ऑनलाइन टेस्ट में इस क्वेश्चन को discuss कर चुके हैं। तरीका अलग था, वहां पे डायरेक्ट था, यहां पर थोड़ा सा घुमा के पूछा है इस क्वेश्चन को। बिल्कुल कुछ स्टूडेंट्स का चैट में राइट आंसर आने लगा है। इसका बी ऑप्शन राइट होगा, कंट्रोल प्लस जब हम स्पेस बार प्रेस करेंगे तो कॉलम क्या हो जाएगा, सेलेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, इंस्टाग्राम से मैसेज सेव नहीं कर सकते हैं। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। फाइव सेकेंड्स है। साथ ही साथ ये ध्यान रखिएगा जो आपका इंस्टाग्राम है वो फेसबुक का ही पार्ट है, और साथ ही साथ यदि आपसे व्हाट्सएप के विषय में पूछ लें तो व्हाट्सएप भी आपका क्या है भाई, फेसबुक से ही रिलेटेड है। इसकी ऑनर कंपनी व्हाट्सएप की भी फेसबुक है और इंस्टाग्राम से संबंधित भी हमारा फेसबुक ही है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ये ट्रू होगा, ठीक है। इंस्टाग्राम से हम मैसेज को सेव नहीं कर सकते, ये सत्य है। Next question number seven, I M E I stands for A option international mobile equipment identity, B option internet mobile equipment identity, C option intranet mobile equipment identity, D option none of the above. तो बिल्कुल चैट में राइट आंसर आने लगा है। इसका जो राइट आंसर होगा इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी, ठीक है, international mobile equipment identity. Next question number eight, PDA stands for A option personal digital assistant, B option permanent digital assistant, C option predefined digital assistant, D option none of the above. Five seconds हैं और सभी लोग प्रिपरेशन में बिल्कुल लगातार लगे रहिए और प्रिपरेशन करते रहिए। इसका जो राइट आंसर होगा ये आपका ए होगा, personal digital assistant. PDA stand for personal digital assistant होगा, इसका ए ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, सफारी क्या है? A option word processor, B option spreadsheet, C option browser, D option drawing. Five seconds हैं। गुड, उम्मीद है इसका भी सभी स्टूडेंट्स राइट आंसर ही देंगे।
तो बिल्कुल जिसका राइट आंसर होगा, कुछ स्टूडेंट्स का राइट आंसर आने लगा है, सी होगा ब्राउजर। ठीक है, आपका जो सफारी है वो ब्राउजर का ही क्या है, ब्राउजर का ही एग्जाम्पल है। ठीक है, तो नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, राइटर में स्पेल चेक के लिए F7 की का प्रयोग होता है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। फाइव सेकेंड्स हैं, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। गुड, बहुत बढ़िया। तो बिल्कुल जो इसका राइट आंसर होगा ये ट्रू होगा। इंपॉर्टेंट शॉर्टकट की है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया और सभी स्टूडेंट्स ने राइट आंसर दिया, ये अच्छी बात है। बिल्कुल ऐसे ही प्रिपरेशन करते रहिए। राइटर में स्पेल चेक के लिए F7 की का प्रयोग होता है, तो ये बिल्कुल क्या होगा, सत्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11, फेसबुक के फाउंडर कौन है? A option Larry Page, B option Tim Berners Lee, C option Douglas Engelbart, D option Mark Zuckerberg. तो इसका बिल्कुल सभी को पता ही है, चैट में राइट आंसर आने लगा है, लेकिन पूछा गया है रिवीजन के पर्पज से मैंने यहाँ पर ये क्वेश्चन ऐड कर दिया है, तो याद रखिएगा फेसबुक के फाउंडर मार्क जुकरबर्ग हैं। ठीक है, माउस के खोजकर्ता डगलस इंगलबर्ट, डब्ल्यू डब्ल्यू की खोज टिम बर्नर ली ने की थी। ठीक है, और ईमेल की खोज रे टिमिल्सन, ईमेल की खोज रे टिमिल्सन। ठीक है, माउस की खोज डगलस इंगलबर्ट, डब्ल्यू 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 की खोज टिम बर्नर ली। ठीक है, उम्मीद है सभी को ये चीजें याद हो गई होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12, एईपीएस में एस का क्या मतलब है? A option system, B option symbol, C option sequence, D option none of the above. तो ये भी बहुत इजी क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा गया है। इसका जो राइट आंसर होगा ए होगा सिस्टम। ठीक है, एईपीएस में आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम होगा, तो एस स्टैंड फॉर सिस्टम, इसलिए ए ऑप्शन इसका राइट होगा। Next question number 13, Netscape Navigator browser का उदाहरण है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स, फाइव सेकंड्स है। और ना हो तो इस क्वेश्चन को नोट डाउन कर लीजिएगा, ये बहुत बार पूछा गया है और ये सत्य भी है। नेटस्केप नेविगेटर हमारा क्या है, एक ब्राउजर है, इस पॉइंट को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, ई बैंकिंग में किसकी आवश्यकता नहीं होती है? A option account number, B option IFSC code, C option ATM, D option mobile number. Five seconds हैं। गुड, तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा सी होगा, एटीएम होगा। ठीक है, ई बैंकिंग में एटीएम की आवश्यकता नहीं होती, ई बैंकिंग में एटीएम की आवश्यकता नहीं होती है, सी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, मनरेगा कृषि से संबंधित है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स, फाइव सेकेंड्स है, इजी क्वेश्चन है। गुड, बहुत बढ़िया। तो बिल्कुल जिन लोगों ने ट्रू बोला है उनका गलत है भैया, फॉल्स होगा। ध्यान रखना, मनरेगा जो आपका है वो रोजगार से संबंधित है। किससे संबंधित है? मनरेगा रोजगार से संबंधित है। वो रोजगार हो सकता है कृषि से संबंधित हो या गांव ग्रामीण क्षेत्र में विकास से संबंधित हो, सड़कों से संबंधित हो, ठीक है। तो मनरेगा बहुत क्षेत्रों में काम करता है और रोजगार के लिए इसका होता है, ठीक है। इस योजना के अंतर्गत लोगों को क्या मिलता है? रोजगार मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16, ईमेल एड्रेस को बदला जा सकता है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स, 5 सेकंड्स है। ये भी बहुत बार पूछा गया है। गुड, बहुत बढ़िया। चैट में कुछ लोगों का आंसर आने लगा है, तो बिल्कुल ये फॉल्स होगा, ठीक है। जिन लोगों ने ट्रू बोला है उनका गलत है। ईमेल एड्रेस को हम नहीं बदल सकते हैं, पासवर्ड को आप अनलिमिटेड चेंज कर सकते हैं। बार बार मैं कह रहा हूं, याद रखिएगा, ईमेल एड्रेस को आप कभी भी बदल नहीं सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, Libre Office में फॉन्ट साइज बढ़ाने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं? A option control plus close bracket, B option control plus, ये है ओपन ब्रैकेट, ठीक है, इसके बाद कंट्रोल प्लस क्लोज ब्रैकेट, फिर कंट्रोल प्लस लेस देन, और फिर डी ऑप्शन है control plus greater than 5 seconds है। बताइएगा। गुड गुड, तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये कंट्रोल प्लस ग्रेटर ये होगा, ठीक है, आपका होगा सेकंड ऑप्शन। क्लियर है? जैसे इसकी को प्रेस करेंगे हमारा क्या होगा, फॉन्ट का साइज 1 बाय 1 इंक्रीज होता जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, मार्जिन को बदलने के लिए Libre Office में किस मेन्यू का प्रयोग करेंगे? A option format, B option insert, C option edit, D option styles. 5 seconds हैं। गुड, बहुत बढ़िया। और प्रॉपर प्रिपरेशन करते रहिए, बार बार चीजों को याद करते रहिए, पढ़ते रहिए, ठीक है, रिवीजन करते रहिए, जिससे आपका इजीली पेपर क्या हो जाए, क्लियर हो जाए। इसका जो राइट आंसर होगा ये आपका होगा बिल्कुल ये होगा फॉर्मेट, ठीक है। मार्जिन का जो ऑप्शन आपको मिलेगा वो फॉर्मेट में मिलेगा, ए ऑप्शन इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, बी का डेसिमल मान क्या होगा? A option 11, B option 12, C option 13, D option 14। 5 seconds है। गुड, बहुत बढ़िया। तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये आपका होगा 11, ठीक है। ध्यान रखिएगा ए 10 रिप्रेजेंट करता है, बी 11, सी 12, डी 13, ई आपका क्या हो जाएगा 14, एफ हो जाएगा 15। इसका डोनेशन याद रखिएगा, ठीक है।
Zero to nine A to F होता है आपका हेक्साडेसिमल में, और ए टू एफ डेसिमल में क्या रिप्रेजेंट करता है? A ten, B eleven, C twelve, D thirteen, F sorry E fourteen, F fifteen. ठीक है, पूछा गया है बहुत बार। Next question number twenty, P to P stands for A option point to point, B option peer to peer, C option ping to pin, ping to pin, और D option none of the above. Five seconds है। और जिन लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर देंगे। हमारा संकल्प शिक्षा से बदलाव तक, और ये तभी संभव होगा जब आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे, इसलिए सभी को शेयर करना है जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आप लोग यूज करते हो। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, कोई सजेशन हो तो वो भी आप कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ यदि कोई आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा हो या ट्रिपल सी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो तो उसको भी आप कमेंट कर सकते हैं, हमारी टीम द्वारा या मेरे द्वारा जल्दी से जल्दी आपको रिप्लाई किया जाएगा। इसका जो राइट आंसर होगा ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूज मत होइएगा, बी होगा, peer to peer. P to P stand for peer to peer, B option इसका राइट होगा। क्लियर है? तो ये थे आज के ऑनलाइन टेस्ट के क्वेश्चंस। मिलते हैं कल शाम सात बजे, रात आठ बजे और रात नौ बजे नए ऑनलाइन टेस्ट में नए क्वेश्चंस के साथ। गुड बाय, प्रिपरेशन करते रहिए।